Hello everyone, welcome to Jasvee's kitchen. आज हम बहुत ही yummy healthy veggies paneer sandwich toast बनाएंगे। चलिए इसके Ingredients देख लेते हैं। Six slices of brown bread लिए हैं मैंने, छः स्लाइसेस हैं। Paneer लिया है मैंने, घर से ही बनाया था ये, तकरीबन 200 ग्राम है। उसके अलावा मैंने ग्रीन बेल पेपर और ग्रेटेड Carrot ली है, अनियंस हैं और ये Butter लिया है मैंने और क्यूकम्बर के दो Cucumbers के मैंने स्लाइसेस कर लिए हैं। ये सारी वेजिस जाएंगी इसमें, Onion है। और चलिए फिर शुरू करते हैं। इसकी पहले हम सारी वेजिस की seasoning कर लेते हैं, Paneer की भी। Seasoning में पहले हम मटर Butter को भी मेल्ट करके रख लेते हैं और seasoning कर लेते हैं। पहले हमने Salt डाला है सभी वेजिस के ऊपर और Paneer के ऊपर। उसके बाद मैंने garam masala डाला है। बहुत हल्के से मसाले हैं लेकिन बहुत ही टेस्टी बनता है ये सैंडविच। उसके बाद मैंने red chilli powder डाल दिया है, लाल मिर्च पाउडर। उसके बाद मैंने chat masala डाल दिया है। Chat masala डालने से बहुत ही अच्छा, बहुत ही यम्मी टेस्ट आता है इसका, चटपटा सा। उसके बाद मैंने ये black pepper डाली है, काली मिर्च। काली मिर्च और Paneer का बहुत ही अच्छा कॉम्बिनेशन जाता है। अच्छे से ये सारे मसाले आप अच्छे से Sprinkle करिएगा क्योंकि प्रोमिनेंट टेस्ट इनका ही आने वाला है। तो अगर अच्छे से इवनली स्प्रेड हुए होंगे तो ही अच्छा टेस्ट आएगा। ये chat masala है। चलिए अब हम गैस टोस्टर लेते हैं। गैस को ऑन कर लिया है मैंने, उसके ऊपर गैस वाला टोस्टर रखा है और Butter के साथ उसको ग्रीस कर लिया है। Butter के साथ अच्छे से ग्रीस करिएगा साइड्स पे, ताकि वो चिपके ना जब हम उसको कुक करें तो। वो साइड से मेल्ट होके Butter वो नीचे भी आ जाता है, बॉटम पे भी लग जाता है और साइड्स पे भी अच्छी तरह से कोट करिए। ब्रेड स्लाइसेस को मैंने एक एक साइड पे Butter लगा लिया है। उसके बाद मैंने Paneer के स्लाइसेस रखे हैं। उसके बाद क्यूकम्बर स्लाइसेस रख लिए हैं, खीरे के स्लाइसेस। उसके बाद मैंने Onion रख दिया है जो राउंडल्स में कट किया था। उसके बाद मैंने ग्रेटेड कैरेट्स रख दिए हैं। उसके बाद हम रखेंगे जो स्ट्राइप्स में कटी थी bell pepper, green bell pepper, उसकी स्ट्रिप्स को मैंने रख दिया है।
उसके बाद फिर से एक स्लाइस Paneer का, और बस फिर वो जो दूसरा स्लाइस था ब्रेड का, जो बटर साइज़ है वो डाउनवर्ड रखिए और थोड़ा सा प्रेस करके जो ग्रीस किया हुआ टोस्टर है उसमें प्लेस कर दीजिए। अच्छी तरह से प्लेस करके फिर उसको बंद कर दीजिए बटर लगा के। बटर ऊपर भी इसलिए लगाते हैं कि दोनों साइड पे नीचे भी हमने लगाया था टोस्टर के ऊपर, ऊपर भी लगा देते हैं तो फिर अच्छा सा नाइस गोल्डन कलर आता है और क्रिस्पी भी बनता है। बहुत बहुत ही यम्मी, बहुत ही टेस्टी बनता है। आप ट्राई ज़रूर करिएगा और अपनी फीडबैक ज़रूर दीजिएगा कि ये कैसा बना है। मैंने इसमें टमाटोज़ नहीं ऐड किए, आप चाहें तो ऐड कर सकते हैं। आप सॉस भी, कोई भी केचप अगर अंदर लगाना चाहते हैं या फिर ग्रीन सॉस लगाना चाहते हैं, इट्स योर चॉइस। मैंने ऐसा कुछ अप्लाई नहीं किया है, मैंने घर पे ही जो सामान इजीली अवेलेबल होता है मैंने उसी से बनाया है। लास्ट में आप इसको किसी भी ग्रीन चटनी के साथ या फिर टोमेटो केचप के साथ गर्मा गर्म सर्व कीजिए, साथ में चाय या कॉफ़ी, जो भी आपको पसंद हो। ये बहुत ही टेस्टी बनता है। Thank you for watching. अपनी फीडबैक ज़रूर दीजिएगा मुझे, कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। देखिए इसका वाइब्रेंट कलर देखिए वेजीज़ के, बहुत ही अच्छे हैं। Please like, share and subscribe my channel. ये देखिए, और दूसरी बात ये है कि आप इसको किसी भी क्रम में लगा सकते हैं। जो वेजीज़ है ना, ये ज़रूरी नहीं है, इसका कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है कि आपने पहले ये यही चीज़ें लगानी है। आप उसको किसी भी ऑर्डर में लगा सकते हैं। जैसे पहले बटर लगाइए ब्रेड स्लाइस के ऊपर, फिर उसके ऊपर Paneer का या चीज़ का स्लाइस रखिए, फिर उसके ऊपर ये दूसरा स्लाइस मैंने दूसरे क्रम से बनाया है, दूसरे ऑर्डर में रख के बनाया है। पहले आप जो भी रखिए, आप गाजर रख लीजिए, आप कैप्सिकम रख लीजिए, Onion रख लीजिए, क्यूकम्बर रख लीजिए, किसी भी ऑर्डर में आप रखिए, टेस्ट उतना ही कमाल का आने वाला है। ऊपर आप एक स्लाइस रख लीजिए Paneer का और दैट्स इट.